नमस्कार, Nagpur HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur की विविध हलचल पर।
यदि कृषि में नवीनतम तकनीक, विभिन्न विषयों पर अनुसंधान और मार्गदर्शन, कृषि वस्तुओं का प्रसंस्करण, विपणन आदि जानकारी किसानों तक पहुंचे तो विदर्भ के किसान और अधिक समृद्ध और शक्तिशाली बनेंगे। यह इजरायल की कृषि व्यवस्था जैसी मॉडल को अमल में लाना चाहिए। ये मुश्किल अवश्य है, लेकिन नामुमकिन नहीं है। ये विचार केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने एग्रोविजन रेडियो टुडे कार्यक्रम के उद्घाटन समारोह के दौरान व्यक्त किए। कार्यक्रम में सांसद डॉक्टर विकास महात्मे, पूर्व पालक मंत्री चंद्रशेखर बावनकुले, विधायक आशीष जायसवाल, प्रोफेसर जोगेंद्र कवाड़े, सांसद रामदास तडस, गिरीश गांधी, रवि बोरटकर, रमेश मानकर, डॉक्टर सी डी माई आदि उपस्थित थे। गडकरी ने कहा कि एग्रोविजन रेडियो आज से शुरू हो गया है। इस रेडियो का उद्देश्य सरपंच, उपसरपंच सदस्यों को एक साथ लाकर स्मार्ट गांव बनाना, गांव का सांस्कृतिक विकास और किसानों तक आधुनिक तकनीक पहुंचाना है। ये सारी जानकारी एग्रोविजन रेडियो के जरिए विदर्भ के किसानों तक पहुंचेगी। गडकरी ने कहा कि मुझे खुशी है अगर किसान लाभ कमाता है, लेकिन लाभ प्राप्त करने वाले किसानों की संख्या बहुत कम है। ये संख्या हजारों लाखों में होनी चाहिए, गडकरी ने उम्मीद जताते हुए कहा। पिछले आठ दिनों से Nagpur के बोथली, वारंगा, परसोड़ी, गोखले और देवली गुजर इलाकों में तेंदुए की दहशत बरकरार है। इस दौरान तेंदुए ने एक बैल पर हमला कर उसे मार डाला। तेंदुए के आतंक ने पूरे क्षेत्र के ग्रामवासियों में भय का माहौल बना दिया है। कई लोगों ने इस तेंदुए को झाड़ियों में, खेतों में या पेड़ों पर बैठा हुआ पाया। इसलिए खेतीहर मजदूर और अन्य नागरिक अपने काम के लिए अपने घरों या गांव से बाहर निकलने की हिम्मत नहीं कर रहे हैं। इस सिलसिले में कई प्रत्यक्षदर्शियों और प्रभावशाली लोगों ने विधायक समीर मेघे को फोन पर इस मामले की जानकारी दी। क्षेत्र के पंचायत समिति सदस्य नितिन देवतले, वारंगा सरपंच राजेश भोयर लगातार विधायक मेघे के संपर्क में हैं और उन्होंने इसकी सूचना वन विभाग को देने को कहा। उक्त भयावह स्थिति से नागरिकों को राहत दिलाने के इरादे से विधायक समीर मेघे ने सोमवार को उपवन संरक्षक भरत सिंह हाड़ा से उनके कार्यालय में मुलाकात की और उन्हें स्थिति की जानकारी दी और समस्या को जल्द सुलझाने को कहा। उनके द्वारा सौंपे गए ज्ञापन में मांग की गई है कि तेंदुए को कैद करके अंदरूनी जंगल में छोड़ दिया जाए। अतुल कोटेचा को महाराष्ट्र के उद्योग व्यापार सेल का अध्यक्ष बनाए जाने पर सर्वत्र खुशी जताई जा रही है। व्यापार जगत से लंबे अरसे से जुड़े कोटेचा को इस पद पर महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष नाना पटोले ने उत्तर महाराष्ट्र, मराठवाड़ा व विदर्भ की ज़िम्मेदारी सौंपी है। कांग्रेस पार्टी के इस निर्णय की सभी कांग्रेस कार्यकर्ताओं व व्यापारियों ने सराहना की। अतुल कोटेचा स्वयं एक व्यापारी होने के साथ साथ व्यापारियों और उद्योजकों की समस्या से बखूबी वाकिफ है। वे उनकी समस्याओं के निराकरण की दिशा में ठोस प्रयास करेंगे। ये उम्मीद व्यापारिक संगठनों के प्रतिनिधियों ने जताई है। कोरोना महामारी के कारण सर्वाधिक प्रभावित क्षेत्र व्यापार उद्योग ही है। कोरोना के चलते एक लंबे लॉकडाउन के कारण हुए आर्थिक नुकसान से आज तक व्यापारी नहीं उबर पाए हैं और अभी भी लॉकडाउन लगने का अंदेशा है। ऐसे में महाराष्ट्र के व्यापार उद्योग सेल के मुखिया के तौर पर उनकी नियुक्ति से बड़ी उम्मीदें जागी है कि वे व्यापारियों को इस संकट से निकालने में सरकार प्रशासन के स्तर पर समस्याओं से अवगत कराकर मदद प्राप्त करवाएँगे। कोटेचा ने अपना राजनीतिक सफ़र इतवारी वार्ड से शुरू कर प्रदेश की राजनीति में आगे बढ़ते हुए अनेक युवाओं को कांग्रेस पार्टी से जोड़ा है। Niva Bupa health insurance company की ओर से स्वास्थ्य जागरूकता अभियान चलाया गया। सदर स्थित सराफा चेंबर से इसकी शुरुआत की गई। इस अवसर पर संस्था के सदस्यों ने उत्साहपूर्वक हिस्सा लिया। किशोर आगरे ने अभियान के बारे में जानकारी दी। शहर के लोगों तक स्वास्थ्य संबंधित जानकारी देने हेतु अभियान शुरू करने की बात उन्होंने कही। इस जागरूकता अभियान के दौरान शहर के विविध स्थानों से गुजरते हुए लोगों का मार्गदर्शन किया गया। हम सभी ने कोविड के अत्यंत कठिन समय का सामना किया और उस पर विजय प्राप्त की। इस दौरान ऑक्सीजन की कमी के कारण कई लोगों की जान चली गई। ऐसा दोबारा न हो, इसीलिए सरकार ने एक नया ऑक्सीजन प्लांट बनाने का फैसला किया है। इस दौरान हमने अलग अलग जगहों से ऑक्सीजन मुहैया कराकर कई लोगों की जान बचाने में कामयाबी हासिल की। ये बात सेवन स्टार अस्पताल में ऑक्सीजन प्लांट का उद्घाटन करते हुए केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने कही। उन्होंने कहा कि इस दौर में निजी अस्पतालों ने सभी सामाजिक दायित्व की भावना से काम किया है और लोगों की मदद की है। इस मौके पर अस्पताल के प्रमुख डॉक्टर राहटे, माधव लाभे, विधायक कृष्णा खोपड़े आदि उपस्थित थे। आगे बोलते हुए गडकरी ने कहा कि इस दौरान हमने विदर्भ और मध्य प्रदेश में ऑक्सीजन सिलेंडर और 500 वेंटिलेटर भी भेजे हैं। इसके अलावा वेंटिलेटर और अन्य उपकरण भी मुफ़्त मुहैया कराए गए। कई निजी अस्पतालों में वेंटिलेटर भी मुहैया कराए गए हैं ताकि ऑक्सीजन की कमी से किसी की मौत न हो। सीएसआर फंड से ये प्लांट सेवन स्टार अस्पताल को दिया गया है। वर्तमान में Nagpur में 6000 बेड है, जिसे बढ़ाकर 12000 बेड की क्षमता उपलब्ध कराई जाएगी। Nagpur महानगर पालिका द्वारा कचरा संग्रहण वाहन में गीले और सूखे कचरे की पृथक पृथक व्यवस्था की गई है। हालाँकि कुछ नागरिक घरेलू कचरे को अलग नहीं करते हैं और वैसा ही मिक्स कचरा सफ़ाई दूत को दे देते हैं। इसलिए मनपा द्वारा गीले और सूखे कचरे के समुचित प्रबंधन के लिए ठोस कदम उठाए जा रहे हैं। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी ने 15 दिसंबर से गैर पृथक मिक्स कचरे को स्वीकार न करने के स्पष्ट निर्देश स्वच्छता विभाग को दिए हैं। मनपा आयुक्त ने नागरिकों से अपने घरेलू कचरे को अलग करने की भी अपील की है।
मनपा की ओर से समय समय पर जारी बयान में कहा गया है कि नागरिक गीले और सूखे कचरे को अलग अलग कर स्वच्छता दूत को सौंप दे। फिर भी नागरिकों द्वारा स्वच्छता दूत को मिश्रित कचरा ही दिया जा रहा है। इसलिए Nagpur मनपा ने अब केवल विभाजित तरीके से कचरे को स्वीकार करने का निर्णय लिया है। गीले कचरे में सड़ने योग्य पदार्थ जैसे खराब फल, सब्जियां, बचा हुआ भोजन, अंडे के छिलके, नारियल, टहनियां, हड्डियां का समावेश है, जबकि सूखे कचरे में प्लास्टिक बैग, रबर, थर्माकोल, कांच की बोतलें, साथ साथ कांच, बैटरी सेल, धातु, नाखून आदि का समावेश है। अखिल भारतीय पुलक मंच परिवार महावीर वार्ड Nagpur की ओर रसिकलाल माणिकचंद धारीवाल फाउंडेशन पुणे के सहयोग से भारत गौरव राष्ट्रसंत आचार्य श्री पुलक सागर जी गुरुदेव के 27वें दीक्षा दिवस पर पुलक प्याऊ का लोकार्पण मानेवाड़ा रिंग रोड स्थित तपस्या विद्या मंदिर में हुआ। दक्षिण Nagpur के विधायक मोहन मते के हस्ते पुलक प्याऊ का उद्घाटन किया गया। कार्यक्रम में सचिव विजय वाटकर, श्री दिगंबर जैन युवक मंडल के अध्यक्ष विनय सावलकर, सेवादल Nagpur के अध्यक्ष प्रवीण आगरे, समाजसेवी प्रशांत सवाने मुख्य रूप से उपस्थित थे। विधायक मोहन मते ने कहा कि लोगों को पानी पिलाना पुण्य का काम है। स्कूल के छात्रों के साथ रास्ते से आने जाने वाले नागरिक इस तृष्णा तृप्ति का लाभ लेंगे। रसिकलाल मानिकचंद धारीवाल फाउंडेशन पुणे और पुलक मंच परिवार ने बहुत अच्छा कार्य किया है। पुलक मंच परिवार के कार्यों की मुझे जानकारी है। Nagpur का ये सशक्त संगठन जनसेवा में हमेशा आगे रहता है। जैन धर्मगुरु पुलक सागर जी गुरुदेव का आशीर्वाद हम भक्तों पर हमेशा रहा है। मैं गुरुदेव को 27वें दीक्षा दिवस की शुभकामनाएं सभी श्रद्धालुओं को देता हूं। प्रमुख अतिथि विजय वाटकर ने भी अपने विचार व्यक्त किए। पुलक मंच परिवार के राष्ट्रीय कार्याध्यक्ष मनोज बंड ने कार्यक्रम का संचालन किया। मध्य रेलवे प्रबंधक रुचा खरे की अध्यक्षता में और वरिष्ठ वाणिज्य रेल प्रबंधक कृष्णात पाटिल तथा अन्य वरिष्ठ अधिकारियों की उपस्थिति में रेल उपयोगकर्ता समिति की बैठक बुलाई गई। समिति के सदस्य वसंत पालीवाल, सदानंद खत्री, हेमंत शर्मा, शिवचरण मिश्रा, गोपाल अग्रवाल, विनोद चांदवानी, जयकरण बाजगोटी, वकील रमन सेनाड, वसंता माकोड़े, अनिल सिंह कुशवाहा आदि ने यात्रियों की सुविधाओं से संबंधित अपने अपने विचार रखे और दुविधाओं से अवगत कराया। बंद गाड़ियां, साफ सफाई और सुरक्षा के दृष्टिकोण से संबंधित मुद्दे उठाए गए, जिस पर संबंधित अधिकारियों ने उत्तर दिए और उन्होंने आश्वासन देते हुए कहा कि सारी बातें वरिष्ठ अधिकारियों तक पहुंचाई जाएगी। कोरोना महामारी के चलते स्थगित कुछ ट्रेनें दोबारा चालू करने के निर्णय लेने का अधिकार बोर्ड से ही आता है और वरिष्ठ अधिकारियों के निर्देशों के अनुसार कार्रवाई की जाएगी। यात्रियों की तकलीफें कम करने के दृष्टिकोण से हर मुमकिन कोशिश की जा रही है। अंत में सभी सदस्यों ने मंडल रेल प्रबंधक को एक ज्ञापन सौंपकर समिति का कार्यकाल एक साल तक बढ़ाने की मांग की। कोरोना महामारी के समय कई बैठकें रद्द हुई और यात्रियों के संबंधित मुद्दों को वरिष्ठ अधिकारियों के समक्ष नहीं रखा जा सका। इस विषय पर कृष्णात पाटिल ने कहा कि वसंत पालीवाल ने इस संबंध में ज्ञापन सौंपा है और इसे बोर्ड में भिजवा दिया गया है।
भारतीय मजदूर संघ से संलग्नित भारतीय परिवहन मजदूर महासंघ की राष्ट्रीय कार्य समिति की बैठक भारतीय मजदूर संघ प्रदेश कार्यालय कांग्रेस नगर में शुरू हुई। बैठक का उद्घाटन अखिल भारतीय परिवहन मजदूर महासंघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष वी आर वछाणी के हाथों दीप प्रज्वलित करके हुआ। इस बैठक में भारतीय मजदूर संघ के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष नीता चौबे, क्षेत्रीय संगठन मंत्री सी वी राजेश राजबिहारी, राष्ट्रीय मंत्री रविंद्र हिमते, भारतीय मजदूर संघ के प्रदेश महामंत्री गजानन गटलेवार, अखिल भारतीय परिवहन महासंघ के राष्ट्रीय महामंत्री ब्रिजेश शर्मा मुख्य रूप से उपस्थित थे। बैठक में आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, केरल, महाराष्ट्र, कर्नाटक, राजस्थान, हरियाणा, पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, आसाम, दिल्ली, हिमाचल प्रदेश आदि स्थानों से परिवहन महासंघ के प्रमुख पदाधिकारी उपस्थित थे। परिवहन विभाग कार्यालय में कर्मचारियों के साथ देश के विभिन्न राज्य सरकार की ओर से आर्थिक दृष्टिकोण से अन्याय किया जा रहा है। इस प्रमुख बिंदु के साथ साथ अन्य विषयों पर भी चर्चा की जा रही है। महाराष्ट्र राज्य की एसटी कर्मचारियों से राज्य सरकार जिस तरह से पेश आ रही है और अन्याय होते जा रहा है, उसके खिलाफ डटकर विरोध जताने का संकल्प लिया गया। परिवहन मजदूर महासंघ ने अपना समर्थन दे दिया एवं महासंघ की ओर से हर प्रकार की सहायता प्रदान की जाएगी। वीएमवी महाविद्यालय के राज्य शास्त्र विभाग द्वारा मानवाधिकार दिन हर्षोल्लास से मनाया गया। कार्यक्रम में आर एस मुंडले, धरमपेठ महाविद्यालय के राज्य शास्त्र विभाग प्रमुख डॉक्टर विवेक दीवान प्रमुख अतिथि थे। इस अवसर पर महाविद्यालय के प्राचार्य डॉक्टर आर बी पाटिल, राज्य शास्त्र विभाग प्रमुख डॉक्टर शीला खेड़ीकर व डॉक्टर अमर बोंद्रे प्रमुखता से उपस्थित थे। प्रमुख अतिथि डॉक्टर विवेक दीवान ने अधिकार और कर्तव्य के बीच आपसी संबंध की व्याख्या विशद की। उन्होंने अपने मार्गदर्शन में छात्रों को ये संदेश दिया कि प्रत्येक नागरिक को अधिकार के साथ ही कर्तव्य का भी पालन करना चाहिए। डॉक्टर आर बी पाटिल ने अध्यक्षीय संबोधन में स्वतंत्रता संग्राम का उल्लेख करते हुए मानवाधिकार का महत्व प्रतिपादित किया। इसके पश्चात छात्रों ने भी अपने अपने विचार रखे। कार्यक्रम का सूत्र संचालन डॉक्टर अमर बोंद्रे ने किया तथा डॉक्टर शीला खेड़ीकर ने आभार माना। कादर म्यूजिको इंटरनेशनल के तत्वावधान में उर्दू जगत के जाने माने शायर जफर कलीम का सत्कार किया गया। इसके साथ ही नए पुराने गीतों से कलाकारों ने महफिल सजाई। ये कार्यक्रम सेंट्रल एवेन्यू स्थित मोहम्मद रफी सांस्कृतिक सभागृह में हुआ। इस कार्यक्रम का शीर्षक कल और आज था, जिसमें बीते हुए कल के सुनहरे नगमों के साथ साथ वर्तमान दौर के सुपरहिट गीतों की प्रस्तुति दी गई। रफत खान, अनामिका दंडी, आदिल हुसैन, लतिका डाखोड़े, सतीश वंजारी, मयूरी भराटे, जया धाबेकर, एस के इस्माइल, एस के माही, मोहसिन जफर खान, मोहम्मद आजाद, डॉक्टर राजेश नाइक, अशोक पटेल, भरत मेहता, एम ए कादर ने अपने अपने गीतों की प्रस्तुति की। फेसबुक और अन्य ऑनलाइन माध्यम से कार्यक्रम का प्रसारण हुआ। कार्यक्रम का संचालन जीनत एवं एम ए कादर ने किया। श्रोताओं की फरमाइश पर अनेक शेरो शायरी सुनकर जफर कलीम ने इस कार्यक्रम को यादगार बना दिया। उनकी पत्नी भी इस अवसर पर मौजूद थी। एम ए कादर ने कई गजल गाकर सुनाए। कार्यक्रम के आयोजन में अजीज पटेल, मास्टर ताबिश, अनिल खैरकर, आरती गौतम, वहीद, शोएब, शिवेंद्र बिसेन आदि का योगदान रहा।
राकांपा के प्रदेश अध्यक्ष व महाराष्ट्र के जल संपदा मंत्री जयंत पाटिल ने मध्य Nagpur स्थित मोमिनपुरा में पार्टी सुप्रीमो शरद पवार के जन्मदिन के अवसर पर एक सभा को संबोधित किया। इस सभा में वहां के स्थानीय लोगों की समस्याओं से अवगत हुए और जल्द से जल्द इन समस्याओं का हल निकालने का आश्वासन दिया। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के शहर अध्यक्ष दुनेश्वर पेठे के मार्गदर्शन में और मध्य Nagpur अध्यक्ष रिजवान अंसारी के नेतृत्व में राष्ट्रवादी परिवार संवाद सभा का आयोजन किया गया था, जिसकी अध्यक्षता जमीयत अहले कुरैश के अध्यक्ष मोहम्मद इसराइल कुरैशी ने की। राकांपा अल्पसंख्यक सेल के राष्ट्रीय अध्यक्ष शब्बीर अहमद विद्रोही ने वहां के स्थानीय नागरिकों का महानगर पालिका में कोई भी प्रतिनिधि न होने से आने वाली समस्याओं से मंत्री पाटिल को अवगत कराया। सभा में उपस्थित वक्ताओं व प्रदेश पदाधिकारियों ने नागरिकों का मार्गदर्शन किया और उनके लिए प्रयास करने की बात कही। कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए रमन ठोकर, संतोष सिंह, अरशद सिद्दीकी, शिव बोंडे, संजीव शेवाले, नूतन रेवतकर, रियाज खान, मोहसिन शाही, अल्ताफ अंसारी, प्रदीप भांडक्कर, सुनील बहोरिया आदि राकांपा पदाधिकारियों एवं कार्यकर्ताओं ने प्रयास किए। सुप्रसिद्ध मोटिवेशनल स्पीकर वाधनदास तलरेजा का भाषण रविवार शाम सात बजे सिंधुड़ी यूथ विंग व सिंधुड़ी सहेली मंच Nagpur की ओर से आयोजित किया गया। कार्यक्रम का प्रसारण फेसबुक के सुहीणा सिंधी पेज पर किया गया। सिंधुड़ी यूथ विंग के तुलसी सेतिया द्वारा आयोजित इस कार्यक्रम में वाधनदास तलरेजा ने life management and self development series के अंतर्गत नए दौर में बिजनेस के सफल मंत्र विषय पर मार्गदर्शन किया। इस अवसर पर सुहीणा सिंधी पूना के अध्यक्ष Pitambar Pidhar Dhalwani, Nissan Sintex private limited के MD Sanjay Parekh, R K insurance service के संचालक व फाइनेंस एडवाइजर राजेश कृपलानी तथा retired bank manager Kishore Lalwani विशेष अतिथि के रूप में उपस्थित थे। सिंधुड़ी सहेली मंच की अध्यक्षा कांचन जग्यासी व महासचिव मंजू कुंगवानी, संजीवनी फाउंडेशन व समस्त पदाधिकारियों ने बड़ी संख्या में फेसबुक पर कार्यक्रम देखा। प्राइम ह्यूमन राइट्स फाउंडेशन की ओर से हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस मनाया गया। प्रमुख अतिथि के रूप में शेख अकील, शेख जलील, आरती, प्रकाश गोखले, प्रकाश हेडाऊ उपस्थित थे। आयोजक अब्दुल अमानी कुरैशी ने संस्था अध्यक्ष होने के नाते अतिथियों का स्वागत किया। मानवाधिकार और हम विषय पर विद्यार्थियों के लिए निबंध स्पर्धा रखी गई थी। विजेताओं को इस अवसर पर पुरस्कृत किया गया। अतिथियों के भाषण के पश्चात कार्यक्रम का समापन हुआ। अंत में उपस्थित मान्यवरों को मास्क व सैनिटाइजर वितरित किए गए। बंधुआ मजदूर प्रथा समापन अधिनियम 1976 भारत की संसद द्वारा पारित किया गया एक अधिनियम है, जो बंधुआ मजदूरी की कुप्रथा को समाप्त करने के लिए लागू किया गया है। बंधुआ मजदूरी की कुप्रथा के उन्मूलन हेतु यह अधिनियम पारित किया गया था, ताकि जनसंख्या के कमजोर वर्गों के आर्थिक और वास्तविक शोषण को रोका जा सके, उनसे जुड़े एवं अनुषंगी मामलों के संबंध में कार्रवाई की जा सके। इसने सभी बंधुआ मजदूरों को एक पक्षीय रूप से बंधन से मुक्त कर दिया और साथ ही उनके कर्जों को भी परिसमाप्त कर दिया। इसने बंधुआ मजदूर प्रथा को कानून द्वारा दंडनीय संज्ञेय अपराध माना है। भारतीय के मन में ये विचार आया है कि ये विदेशी कंपनियां या बहुराष्ट्रीय कंपनियां हमारे देश के युवाओं को पगार के नाम से मेहनताना स्वरूप जो मोटी रकमें दे रही है, वह वर्क फ्रॉम होम के नाम से देश के युवाओं को कहीं बंधुआ मजदूर तो नहीं बना रही।
देश के युवा कितने घंटे काम करते हैं, कितने दबाव में काम करते हैं, उनका कोई पारिवारिक जीवन है या नहीं है, उनके खाने का समय, आराम करने का समय, पारिवारिक जीवन जीने का समय कुछ है या सिर्फ ये पगार स्वरूप रकम के सामने अपना सुख चैन और आज़ादी सभी का समर्पण कर चुके हैं, ये भय भारतीय ने व्यक्त किया है। शिव अल्पसंख्यक सेना महाराष्ट्र के उपाध्यक्ष महबूब भाई के आदेशानुसार अनीस भाई और प्रतीक बहुगुणा के मार्गदर्शन में संतोष ठाकुर की विदर्भ संपर्क प्रमुख पद पर नियुक्त होने पर संगठन के पदाधिकारियों ने गणेश टेकड़ी में दर्शन किया और जरूरतमंदों में कंबल और भोजन का वितरण किया। इस नेक उपक्रम में प्रमुख रूप से विनोद कल्याणी, जिलाध्यक्ष जिशान काजी व बंटी पांडेल, साहिल खान, शहर प्रमुख प्रशांत गोलचा, बंटी उके आदि शिवसैनिकों का योगदान रहा। गाड़ी खाना स्थित दिवंगत बापू भाई वस्ताद अखाड़े का लोकार्पण शहर कांग्रेस कमेटी अध्यक्ष विधायक विकास ठाकरे के हाथों किया गया। कार्यक्रम की अध्यक्षता प्रदेश कांग्रेस उपाध्यक्ष नाना गावंडे ने की। इस अवसर पर बाला साहेब कुलकर्णी, अखाड़ा समिति के अध्यक्ष अनिल आदमने मुख्य रूप से उपस्थित थे। लोकार्पण समारोह के दौरान लाठी काठी प्रशिक्षण के शिविरार्थियों को पुरस्कार व प्रमाण पत्र वितरित कर पुराने उस्ताद व दानदाताओं का सत्कार किया गया। कार्यक्रम के बाद जरूरतमंदों में Orange City Credit Cooperative Society की ओर से चश्मों का निःशुल्क वितरण किया गया। बीएससी द्वितीय वर्ष के छात्रों के लिए फिजिक्स प्रैक्टिकल वर्कशॉप का आयोजन 2 दिसंबर से 7 दिसंबर तक कीटों के निर्माण द्वारा व्यवहारिक ज्ञान में वृद्धि विषय पर किया गया। डॉक्टर एल पी दामोदरे, सहायक प्रोफेसर और एमएससी प्रभारी हिस्लॉप कॉलेज Nagpur को कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में आमंत्रित किया गया था। उन्होंने अपने भाषण में प्रतिभागियों का उत्साह बढ़ाने के लिए उनकी सराहना की। कॉलेज के कार्यवाहक प्राचार्य डॉक्टर आर बी पाटिल ने अपनी उपस्थिति से कार्यक्रम की शोभा बढ़ाई। उन्होंने कौशल को बढ़ाने के लिए ऐसे कार्यक्रमों के नियमित रूप से आयोजन की बात कही। कार्यक्रम में एचओडी भौतिक शास्त्र और कार्यशाला के संयोजक डॉक्टर एस आर चौबे ने संक्षेप में परिचय दिया। डॉक्टर एन बी शिंदे सह संयोजक ने छात्रों को कार्यशाला के उद्देश्य और महत्व के बारे में बताया। जीसी वांदिले सहायक प्रोफेसर ने धन्यवाद प्रस्ताव प्रस्तुत किया। समस्त सहयोगी staff doctor B T Borkar, doctor N B Khotole, Pushpankar Gajbiye एवं गैर शिक्षण स्टाफ किशोर डोंगरे, डॉक्टर विनोद आड़े ने कार्यक्रम की सफलता के लिए प्रयास किए। GH Raisoni College of Commerce Science and Technology द्वारा हाल ही में नए प्रवेश प्राप्त विद्यार्थियों के लिए फ्रेशर्स पार्टी का आयोजन किया गया। इस वर्ष पार्टी की थीम डिस्को रखी गई। इस कार्यक्रम में बीबीए तथा बीसीए के विद्यार्थियों ने बड़े उत्साह से भाग लिया तथा उनके वरिष्ठ विद्यार्थियों द्वारा दिए गए इस पार्टी से बहुत खुश हुए। इस अवसर पर सांस्कृतिक कार्यक्रमों का भी आयोजन किया गया था, जिसमें विद्यार्थियों ने नृत्य तथा गायन में अपनी कला का प्रदर्शन किया। इस कार्यक्रम में मोहम्मद कैफ को मिस्टर इस कार्यक्रम में मोहम्मद कैफ को मिस्टर फ्रेशर तथा अनुश्री ठाकरे को मिस फ्रेशर्स की उपाधि प्रदान की गई। शुभम खंडेलवाल तथा खुशी खंडेलवाल को मिस्टर तथा मिस वर्सटाइल के खिताब से नवाजा गया। सर्वोत्कृष्ट पोशाक का खिताब एहसान कुरैशी तथा श्रेया पटले को दिया गया। इस कार्यक्रम की सफलता के लिए माधुरी बरुआ, विशाल धवालिया तथा अरुमिता पावा ने भरपूर प्रयास किए। रायसोनी बिजनेस स्कूल की संचालिका डॉक्टर आरती देशपांडे व प्राचार्य डॉक्टर जसविंदर कौर ने कार्यक्रम की सफलता के लिए सबका अभिनंदन किया। आज 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। ये जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी है। इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पांच पावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है।
तो Nagpur HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।